देखिए यहाँ पर प्रत्यूष रथ लिखते हैं, ब्लू wire को न्यूट्रल का जा सकता है क्या? इनका कहने का मतलब है कि ब्लू wire को न्यूट्रल में जोड़ा जा सकता है क्या? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ब्लू wire को आप न्यूट्रल में जोड़ सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब देखिए अजरुद्दीन लिखते हैं, मेरा ceiling fan स्लोली घूम रहा है, फास्ट कैसे करें? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपके घर का वोल्टेज कम रहेगा तो आपका पंखा धीरे घूमेगा। तो आपको सबसे पहले पता करना होगा कि आपके घर का वोल्टेज कम तो नहीं है। अगर आपके घर का वोल्टेज बिल्कुल सही है तो हो सकता है कि आपका capacitor कमज़ोर हो गया हो, तो आप capacitor बदल कर देखें।
अगर capacitor बदलने के बाद भी आपका पंखा धीरे घूमता है तो समझ लें कि पंखे का जो coil है ना, उससे ही प्रॉब्लम है।
अब देखिए तरुण जी लिखते हैं, सर मैंने bush और shaft को बदल दिया है, सब ठीक ठाक से चल रहा है, पर motor बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है, बताएं क्या करूं? तो मैं तरुण जी को बता देना चाहता हूं कि अगर आपने motor को अच्छी तरह से फिट किए, जब आपने motor को अच्छी तरह से फिट किए तो उसके shaft को तो आप उंगली से घुमाकर देखे ही होंगे। अगर वो बिल्कुल फ्री घूम रहा था तो ठीक है। अगर आप shaft को जब उंगली से घुमा रहे थे और वो आपको लग रहा था कि पूरा फ्री नहीं घूम रहा है, तो आपको फिर से motor को खोलकर फिट करना होगा और उसे अच्छी तरह से फ्री करना होगा। जब वो पूरी तरह से फ्री घूमेगा तभी आपका motor कम गर्म होगा। वैसे तो सभी motor गर्म होता ही है और गर्मी का मौसम है तो थोड़ा सा अधिक गर्म होगा ही, लेकिन आपको ये देखना है कि आपका motor बिल्कुल फ्री घूमता है या नहीं। अगर बिल्कुल फ्री घूमता है तो अच्छी बात है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको। अब देखिए एस एस म्यूजिक लिखते हैं, सर आपका किस एरिया में घर है? तो मैं इन्हें बता देना चाहता हूं कि आप मेरे सेकेंड चैनल संजय कुमार गुप्ता, मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है संजय कुमार गुप्ता, वो मेरा सेकेंड चैनल है। आप उस चैनल पर जाकर आप शुरुआत का वीडियो देखें, शुरू से, यानी कि जो मेरा फर्स्ट वीडियो था उसे आप ज़रूर देखें, आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा कि मेरा घर किस एरिया में है। उसके बाद और कुछ वीडियो आप देख लीजिए ऊपर का, उससे और भी क्लियर हो जाएगा कि मैं मेरा घर कहाँ है, मैं किस एरिया में रहता हूँ, मैं किस ज़िला में रहता हूँ, सब आपको पता चल जाएगा। ठीक है।
अब देखिए हरे राम जी लिखते हैं, हमारा सोल्डर है जो ज़्यादा नहीं गर्म होता है, क्या कारण हो सकता है? तो देखिए इसका कोई बड़ा कारण है नहीं। अगर आपका सोल्डर ज़्यादा गर्म नहीं होता है तो हो सकता है कि आपका घर का जो वोल्टेज है ना वो कम होगा, इस कारण से आपका soldering iron ज़्यादा गर्म नहीं होता है। और कभी-कभार ऐसा भी होता है कि soldering iron का जो element होता है वो ख़राब हो जाता है, यानी कि soldering iron का जो coil है वो ख़राब हो जाता है, जिसके कारण आयरन जो है कम गर्म होता है। ये आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन पंचानवे परसेंट वोल्टेज कम होने के कारण ही soldering iron कम गर्म होता है, ठीक है। अब देखिए सैयद अहमद जी लिखते हैं, क्या हम कोई सा ceiling fan में एक ही नंबर का wire लगा सकते हैं? तो मैं इन्हें बता देना चाहता हूं कि आजकल सभी लोग ceiling fan में 35 या 36 नंबर का wire ही यूज कर रहे हैं, यानी कि 35 या 36 नंबर का wire ही लगा रहे हैं। जिनके पास 35 नंबर का wire नहीं है वो 36 नंबर का wire लगा देते हैं, जिनके पास 36 नंबर का wire नहीं है वो 35 नंबर का wire लगा देते हैं। तो आपको थोड़ा सा ये जानकारी रखना होगा कि अगर किसी ceiling fan में पहले से 35 नंबर का wire लगा हुआ है तो उसके जगह पर आप 36 नंबर का wire लगाते हैं तो उसमें टर्नों की संख्या बढ़ानी पड़ती है। और जिसमें पहले से 36 नंबर का wire लगा हुआ है जिस पंखे में, उसमें अगर आप 35 नंबर का wire लगाना चाहते हैं तो आपको टर्नों की संख्या घटानी पड़ेगी, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा। अब देखिए चिरंजीव जी लिखते हैं, अगर starting coil की एक coil जल गया हो तो क्या करें? तो मैं इन्हें बता देना चाहता हूं, अगर starting coil का एक coil जल जाता है तो आप क्या करें, उस coil को शॉर्ट कर दें, सबसे बेहतर रहेगा उसे शॉर्ट कर दें। अब आप कहेंगे एक coil शॉर्ट कर देंगे तो मेरा फिर बाद में पूरा coil जल जाएगा। तो अगर आपको इस तरह का डर लगता है तो आपको क्या करना होगा, starting coil का जो एक coil जल गया उसे आपको वाइंडिंग करना होगा। तो उसे वाइंडिंग करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको रनिंग का दो coil काटना होगा, यानी कि starting coil जहां पर है उसके ठीक ऊपर में दो रनिंग का coil है उसे काटना होगा, तभी आप starting coil का वाइंडिंग कर सकते हैं। उसके बाद आपको वो जो दो रनिंग का coil काटे हैं उसे भी वाइंडिंग करना होगा, यानी कि आपको टोटल तीन coil का वाइंडिंग करना होगा, तभी ये काम पूरा होगा।
अब देखिए लड्डू बाबू लिखते हैं, सर एक मेरा table fan है जो चलता है फिर रुक जाता है और आवाज़ भी करता है, तो क्या करें सर? तो मैं लड्डू बाबू को बता देना चाहता हूँ कि आपका जो table fan है ना, उसका bush ख़राब हो गया, यानी कि आपके table fan का bush घिस गया है, या फिर हो सकता है कि bush के साथ shaft भी घिस गया हो। तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि आपके पंखे का shaft घिसा है या नहीं। अगर आपके पंखे का shaft नहीं घिसा होगा तो आप सिर्फ bush बदल देंगे, आपका काम हो जाएगा। लेकिन अगर shaft भी घिस गया होगा तो bush और shaft दोनों ही बदलना पड़ेगा, तो आपका पंखा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक है। अब देखिए ऋतिक कुमार लिखते हैं, सर led bulb kaise check kare? तो मैं ऋतिक कुमार को बता देना चाहता हूं कि led bulb चेक करने की बात आप मत करें, आप बात करें कि led bulb बनाना कैसे सीखें। मैं आपको पूरा led bulb बनाना ही सिखा दूंगा। मेरे चैनल पर 40 से भी अधिक led bulb से रिलेटेड वीडियो हैं, आप उन सभी वीडियो को देख लेंगे तो आप led bulb चेक करना तो सीख ही जाएंगे, आप पूरी तरह से led bulb बनाना भी सीख जाएंगे। अब देखिए संजीत सिंह लिखते हैं, बिना फ्यूज का कनेक्शन कैसे किया जाएगा? तो मैं संजीत सिंह को बता देना चाहता हूं कि मेरे चैनल पर 20 से भी अधिक video switch board wiring connection पर है। अगर आप उन सभी वीडियो को देख लेंगे तो आप हर एक तरह का switch board का wiring connection करना सीख जाएंगे। अब देखिए बिट्टू दीवाना लिखते हैं, सर किसी भी फैन में एक ही नंबर से वाइंडिंग होता है? तो मैं बिट्टू दीवाना को बता देना चाहता हूं कि आजकल के जितने भी ceiling fan आ रहे हैं उनमें एक ही नंबर का wire यूज होता है। अधिकतर तो 35 नंबर का ही लोग आजकल यूज कर रहे हैं, तो 35 या फिर 36 नंबर का ही wire ceiling fan में आजकल सभी लोग यूज कर रहे हैं। अब देखिए प्रियंका जी लिखते हैं, मेरा फैन गर्म हो जाता है, क्या करूं? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जितने भी तरह का पंखे होते हैं वो गर्म होते हैं। कुछ पंखे थोड़े कम गर्म होते हैं, कुछ पंखे थोड़े अधिक गर्म होते हैं। लेकिन आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपका पंखा जाम तो नहीं है। अगर आपका पंखा जाम होगा उसके बाद आपका पंखा गर्म होता है तो समझिए आपका पंखा जल सकता है। और अभी देखिए गर्मी का मौसम है तो सभी पंखे लगभग गर्म होते ही हैं इस मौसम में, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। सिर्फ आपको ध्यान देना है कि आपका पंखा जाम नहीं होना चाहिए। अगर आपका पंखा जाम होगा तो आपका पंखा जल जाएगा।
अब देखिए प्रशांत कुमार लिखते हैं, मैंने ceiling fan के starting coil के शुरू वाले wire और running coil के आखिरी वाले wire को जोड़कर कॉमन wire निकाले हैं, तो क्या ये तरीका सही है? तो मैं इन्हें बता देना चाहता हूँ कि ये तरीका गलत है। आपको अगर कॉमन wire निकालना है तो starting coil के शुरू वाले wire और running coil के शुरू वाले wire को जोड़कर कॉमन wire निकालना है, या फिर starting coil का आखिरी वाला wire और running coil का आखिरी वाला wire को जोड़कर कॉमन wire निकालना है। यानी कि running coil हो या starting coil हो, दोनों coil का शुरू वाला wire जोड़कर कॉमन wire निकालना है या फिर दोनों का आखिरी वाला wire जोड़कर कॉमन wire निकालना है। ये तरीका सही होता है, ठीक है। अब देखिए अशोक भगत लिखते हैं, संजय भाई मुझे puller चाहिए। तो मैं अशोक जी को बता देना चाहता हूं कि मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है संजय कुमार गुप्ता। तो आप मेरे इस सेकंड चैनल जिसका नाम है संजय कुमार गुप्ता, इस पर जाकर आप मेरा ये वाला वीडियो देख लीजिएगा तो आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए मुनेश कुमार लिखते हैं, सर हमारी motor चलते चलते चिपक जाती है, फिर घूमती नहीं है, हाथ से भी, ऐसा क्या कमी है? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपके motor का बैरिंग ख़राब है। अब देखिए एम कुमार लिखते हैं, fan ulta ghumta hai, स्विच ऑन करने पर, फैन को हाथ से टच करने पर सही घूमता है, ये क्या प्रॉब्लम? तो इस तरह का जो प्रॉब्लम होता है ना, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस तरह का प्रॉब्लम पंखे का coil शॉर्ट होने की वजह से होता है। आपके पंखे का coil शॉर्ट हो गया होगा या फिर coil से ही प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम है इस तरह का प्रॉब्लम coil से ही होता है, ठीक है।